श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हो कि अभी पंडित pradeepmishra जी और premanandjimaharaj को लेकर लोगों के मन में एक बहुत बड़ा प्रश्न बना हुआ है कि आखिर कौन सही है, कौन गलत है, किसने गलत बोला, किसने सही बोला। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको ये सारी जानकारी बहुत स्पष्ट रूप से मिल जाएगी। अगर आप लोग पंडित pradeepmishra जी को दिल से मानते हो और उनको अच्छे से जानते हो तो भाई आप लोगों को ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। साथ ही में अगर आप लोग premanandjimaharaj को अच्छे से जानते हो, दिल से मानते हो, तो भी आप लोगों को ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। मतलब कहने का यह है कि ये वीडियो आप लोग एक बार जरूर देख लेना, आपकी सारी बातें आपको स्पष्ट हो जाएंगी। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग दोनों पक्षों की बात रखेंगे कि सबसे पहले जो वीडियो निकल कर आई है वो premanandjimaharaj की निकल कर आई है और उस वीडियो में उन्होंने किस किस तरीके से पंडित जी से बात करी है, उनको क्या क्या शब्द बोले हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि पंडित pradeepmishra जी ने आखिर उस जवाब में क्या कहा है, उनके जवाब में यहाँ पर क्या कहा है। अभी आप सभी लोग जानते हो कि पंडित जी की ओमकारेश्वर में शिव महापुराण कथा चल रही है और उस कथा में क्या हो रहा है कि भाई पंडित जी ने जो है इस चीज़ का जवाब यहाँ पर दिया है, बहुत ही स्पष्ट तरीके से, बिल्कुल इज्जत से जो है उन्होंने जवाब दिया है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाऊंगा, जो छोटी सी क्लिप premanandjimaharaj की है। इस एक वीडियो क्लिप से आप बहुत कुछ समझ जाओगे। तो सबसे पहले आप एक छोटी सी वीडियो क्लिप देखिए, उसके बाद हम पंडित pradeepmishra जी की भी आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाएंगे।
एक संकल्प में न तो लोक लायक रह जाएगा न परलोक। कृष्ण का भी परम तत्व राधा बोलने का अधिकार पहले सीख, पहले रसिकों की चरणामृत पियो, चरण रज लगा उनकी जूठन खा, तब तेरे में सामर्थ्य आएगी राधा बोलने की। भोली भाली किशोरी को ऐसा मत समझ लेना, उनके जन ऐसे हैं कि तुम्हारे सर्वनाश करने में बिल्कुल समर्थ हैं। एक संकल्प में न तो लोक लायक रह जाएगा न परलोक लायक रह जाएगा, पक्का। ये हम वृंदावन से गर्जना करें, महारानी जी के विषय में बोला तो न लोक लायक, देख लेना, सभा में कह रहा हूं, देख लेना, न लोक लायक रह जाएगा न परलोक लायक रह जाएगा। जो श्री जी के विषय, श्री जी को क्या जानते हो, हमारी स्वामिनी है, हम उन्हीं से जीते हैं, उन्हीं में वास करते हैं, हम में रहते हैं, हम उनमें रहते हैं।
अब देखिए दोस्तों, आप लोगों ने यहाँ पर स्पष्ट शब्दों में सुना कि premanandjimaharaj ने किस तरीके से यहाँ पर पंडित pradeepmishra जी को बोला है कि ना तू लोक का रहेगा ना तू परलोक का रहेगा। दोस्तों अगर दिल से कहूँ ना तो एक संत के मुखारविंद से, एक संत के मुख से ऐसी भाषा बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। मैं देखो इस वीडियो में किसी को बुरा नहीं कहने वाला, ना किसी को अच्छा कहने वाला। जो सही है, जो बात अभी हो रही है भाई उसके बारे में मैं पूरी बात करूंगा, ठीक है। तो कोई ये ना समझे कि मैं इस साइड से बोल रहा हूँ, ना कोई ये समझे कि मैं इस साइड से बोल रहा हूँ, ठीक है। तो अभी आपने क्या सुना, ना तू लोक का रहेगा ना तू परलोक का रहेगा। इसमें आप लोग शब्दों का पूरा उच्चारण देख सकते हो, किस तरीके से यहाँ पर बात की गई है वो भी यहाँ पर देख सकते हो, है ना। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि premanandjimaharaj ने अपनी उस वीडियो में क्या-क्या पंडित जी के बारे में यहाँ पर शब्द कहे हुए हैं, ठीक है।
तो देखो, सबसे पहले प्रेमानंद जी महाराज ने ये बोला पंडित जी के बारे में कि चार श्लोक क्या पढ़ लिए इसने, ये भागवत करने बैठ गए, है ना। मतलब कि चार श्लोक क्या पढ़ लिए इन्होंने, ये भागवत करने बैठ गए। तो सबसे पहली बात तो पंडित जी कभी कहते ही नहीं है कि हमने कुछ ज़्यादा श्लोक वगैरह कुछ पढ़े हैं, वो तो भगवान शिव जी की जो कृपा है वही जो है आप लोगों के सामने सुनाते हैं। पंडित जी कभी नहीं बोलते कि उन्होंने श्लोक पढ़ा है, ये पढ़ा है, वो पढ़ा है, कभी ऐसी बात वो नहीं करते हैं। तो सबसे पहली बात तो प्रेमानंद जी महाराज ने ये बोली कि चार श्लोक क्या पढ़ लिए तुम भागवत करने बैठ गए, है ना। उसके बाद में संतों के चरणों में बैठो कभी, तब जाके तुम्हें राधा नाम की मतलब पूरी कृपा पता चलेगी। तो पहली बात तो पंडित जी पहले से ही मतलब संतों के चरणों में बैठते आए हुए हैं। आज वो जिस स्थान पर बैठे हुए हैं वो इस स्थान पर ऐसे नहीं पहुंचे हैं, वो संतों के चरणों में बैठते हुए ही पहुंचे हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये जो जवाब है ये पंडित जी नहीं दे रहे हैं, ये बस एक जो बात निकल कर आई है। हम आपको इतने समय से पंडित जी के बारे में बहुत सारी बातें बताते हैं, उपाय बताते हैं, तो बहुत सारी बातें हमें भी उनके बारे में पता है। तो ये सारे जवाब हम अपनी तरफ से एक पूरे विश्लेषण के हिसाब से आपको बता रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में जो प्रेमानंद जी महाराज ने अगली बात बोली वो ये बोली, वो ऐसा बोल रहा है तुझे नर्क से कोई नहीं बचा सकता, है ना। मतलब कि ऐसी कुछ बात उन्होंने बोली है प्रेमानंद जी महाराज ने कि भाई जिसने ये बात बोली है तुझे नर्क से कोई नहीं बचा सकता। अब एक मतलब आप खुद सोचिए, साधु के मुख से ऐसी कोई बात अच्छी लगती है, वो भी एक किसी बड़े संत के ऊपर नहीं लगती है ना। तो देखो यार, ऐसी बात बोलना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। जब मैंने प्रेमानंद जी महाराज की वो वीडियो देखी ना, तो मतलब मुझे अंदर से बहुत दुख हुआ, है ना, कि कोई ऐसा किसी के बारे में कैसे बोल सकता है। आप लोगों को कितनी अच्छी अच्छी शिक्षा देते हो, आप लोगों के बारे में कितना अच्छी अच्छी बातें बताते हो, तो आप ऐसा किसी के बारे में कैसे बोल सकते हो। अब वो बोला क्या है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, पर पहले अभी आप लोग पूरी वीडियो देखना, उसके बाद ही आप लोग अपनी राय रखना यहाँ पर, है ना। तो भाई तुझे नर्क से कोई नहीं बचा सकता, ऐसी बात प्रेमानंद जी महाराज ने कही है, है ना। तो भाई पंडित जी के ऊपर शिव जी की कृपा है, भाई वो तो शिव जी ही जाने उनके साथ क्या करना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अगली जो बात यहाँ पर कही है प्रेमानंद जी महाराज ने, जो वो ये कही है कि जिसका जस खाकर तुम्हें प्रसिद्धि मिली है उसी के साथ, उसी के बारे में तुम ऐसा कह रहे हो। तो भाई पहली बात तो ये आप समझ लीजिए कि जो वीडियो क्लिप आपने देखी है वो अधूरी वीडियो क्लिप है, वो आपके विरोधियों की तरफ से आपको दिखाई गई है, आपको भड़काने के लिए दिखाई गई है, ठीक है। और आप भड़क भी गए और आपने भड़कने के बाद ऐसी ऐसी बातें कह दी जो आपको नहीं बोलनी चाहिए थी, है ना, जिससे कि लोगों के मन को बहुत ज़्यादा ठेस भी पहुँची हुई है। ये बात किसी से छुपी नहीं है ना। उसके बाद में जो अगली बात कही है प्रेमानंद जी महाराज ने अपनी वीडियो में, वो ये कही है कि ऐसे लोगों से कथा नहीं सुननी चाहिए जो राधा नाम की मतलब अवहेलना करें। तो पहली बात तो राधा नाम की अवहेलना पंडित जी ने करी ही नहीं है, वो वीडियो मात्र उतनी ही आपको दिखा दी गई है जितने की वीडियो को देखने से आपका गुस्सा बढ़ जाए, है ना। उसके बाद में अगली जो बात कही है वो ये कही है कि अगर ऐसे कथाकारों को तुम निमंत्रण दोगे तो तुम्हारे पुरखा नहीं तरने वाले। मतलब जो लोग आज शिव महापुराण कथा को करने के लिए पंडित जी को बुलाते हैं उनके बारे में ये बात कही है कि तुम ऐसे लोगों को निमंत्रण दोगे तो तुम्हारे पुरखा नहीं तलने, तर, तरने वाले। तो आप खुद सोचिए क्या इस बात को सुनकर उनको कितना दिल में ठेस पहुंचा होगा कि जो लोग पंडित जी को निमंत्रण देते हैं उनको कितना बुरा लगा होगा, है ना।
उसके बाद में जो अगली बात है वो ये है कि पंडित जी हमेशा हवा में बात करते हैं और उन्होंने ये भी बोला कि तुम एक दिन ऐसा गिरोगे कि कभी उठ ही नहीं पाओगे। ये बात सारी जो मैं आपको बता रहा हूँ ये premanandjimaharaj की तरफ से बोली गई हैं। आप लोगों के मन में भी ऐसी ऐसी मतलब बात आ रही होगी कि कोई संत किसी संत के बारे में ऐसा कैसे बोल सकता है ना। तो भाई अगली जो बात यहाँ पर बोली है वो ये बोली है कि ऐसी कथा में आप ना जाएं जहाँ पर राधा नाम की अवहेलना की जा रही है। पहली बात तो राधा नाम की कहीं पर भी अवहेलना नहीं की गई है। पंडित जी की वो चौदह साल पुरानी वीडियो है, पंडित जी ने ये बात खुद बताई है। चौदह साल पुरानी वीडियो है जब आप premanandjimaharaj को जानते भी नहीं होगे, है ना। उसके बाद में जो है अगली जो बात यहाँ पर बताई है वो ये बताई है कि अगर तुम्हें कथा कराना है तो किसी नाम जाप करने वाले से कथा कराओ। मतलब इनका ये कहना था कि पंडित जी नाम जाप करते ही नहीं हैं। हम आपसे ये बात पहले भी बोल चुके हैं कि पंडित जी मात्र तीन घंटे का जो समय है वो अपना कथा निकालने के लिए आते हैं, पर उस तीन घंटे की सम-, तीन घंटे की कथा को करने के लिए पंडित जी अपने पूरा समय उसका पूरा पढ़ने के लिए देते हैं। शिव महापुराण कथा को पूरा पढ़ने के लिए देते हैं, उसमें से अच्छी अच्छी बातें निकालते हैं, अच्छे अच्छे उपायों को निकालते हैं। तो वो तीन घंटे की मेहनत के लिए पंडित जी अपना पूरा समय देते हैं, जो नाम जाप ही कहलाता है, है ना। उसके बाद में दोस्तों जो अगली और आखिरी बात यहाँ पर क-, मतलब यहाँ पर करी है कि आप प्रपंच ना करें, है ना। मतलब पंडित जी से ये बात कही जा रही है कि आप प्रपंच ना करें, समाज आपको पूछेगा भी नहीं और जो भी मतलब नरकगामी होगा वो ही इन्हें बुलाएगा। अब ये आप खुद सोचिए, ये कितनी अलग एक अलग बात होती है। कोई अगर इन बातों को सुनेगा तो उसके दिल में कितना ठेस पहुंचेगा उसके, है ना। उसके बाद में अब पंडित जी की आप एक छोटी सी क्लिप देख लीजिए, उसके बाद हम पंडित जी के बारे में आपको बताएंगे कि पंडित जी ने क्या क्या।
को नमन करता हूं मैं, जिनकी जिह्वा पर इस बांवरे का नाम तो आया, कैसे भी आया, कल्याण तो हो गया, नाम तो आया। और मेरे ब्रज के एक एक ब्रजवासी को नमन।
तो देखिए दोस्तों, सबसे पहली चीज़ यहाँ पर पंडित जी ने ये बात बोली है कि अपने सफाई में, जो कि ओंकारेश्वर की कथा जो चल रही थी उसमें पंडित जी ने इस पूरी वीडियो का जवाब दिया है कि भाई जो बात बोली गई है, पहली बात तो वो बात आपको पूरी नहीं दिखाई गई है, आधी वीडियो काट कर वीडियो दिखाई गई है और पूरी वीडियो जब आप देखेंगे तो भाई आपको सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। तो भाई जो भी बात बोली गई है वहाँ पर वो शास्त्रों से निकाल कर बोली गई है, ठीक है। उसके बाद में राधा रानी की अगर बात करें तो भाई उन्नीस सौ निन्यानवे में जब पंडित जी ने पहली कथा करी थी तो पंडित जी उस, उस समय दूसरी जगह काम किया करते थे, पत्रिका जो है वो बांटते कर, बांट कर जो है दस रुपये कमाया करते थे, ठीक है। तो भाई उस दस रुपये को लेकर वो अपनी परिक्रमा करने जाते थे। पंडित जी ने इक्यावन परिक्रमा करी है राधा रानी बरसाना की और गोवर्धन की भी यहाँ पर करी हुई हैं। अब आप खुद सोचिए, पंडित जी पहले से परिक्रमा कर चुके हैं, उनको ये बातों का मतलब ऐसी बातें बोलनी ही नहीं चाहिए, है ना। मतलब किसको, premanandjimaharaj को पंडित जी के बारे में ऐसी बातें बोलनी नहीं चाहिए, क्योंकि पंडित जी ने खुद राधा नाम का पूरा मतलब वो महसूस किया है, है ना। उसके बाद में दोस्तों राधा शिव का अवतार हैं, कृष्ण पार्वती जी का अवतार हैं। ये बात पंडित जी ने अपनी शिव महापुराण कथा में बोली। आप, आप खुद सोचिए, जिस शिव महापुराण कथा को वो कर रहे हैं, शिव जी का ही अवतार जो है वो राधा रानी है और कृष्ण जी का ही जो अवतार है वो पार्वती जी हैं। तो भाई भगवान कहीं से अलग है ही नहीं, भगवान तो एक ही है। जो नाम जाप premanandjimaharaj कर रहे हैं वही नाम जाप पंडित pradeepmishra जी भी कर रहे हैं, तो इसमें कोई अलग बात नहीं है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जो पंडित जी ने बात की जा रही है, मतलब उन्होंने ये कहा है कि भाई विरोधियों के द्वारा जो है सभी लोगों को भ्रमित किया जा रहा है, क्योंकि बरसाना के लोग बहुत भोले होते हैं और उन भोले लोगों को यहाँ पर भ्रमित किया जा रहा है, मतलब बातें अलग अलग तरीके से सुनाई जा रही हैं। पंडित जी ने ये बात कही कि पंडित जी ने उस समय परिक्रमा करी है, चड्डी पहनते थे उस समय भी पंडित जी ने उस गोवर्धन की परिक्रमा करी है, बरसाना की परिक्रमा करी है। तो ये बात पंडित जी के ऊपर बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, जो बात प्रेमानंद जी महाराज ने यहाँ पर बोली हुई है। उसके बाद में दोस्तों राधा रानी की मतलब आड़ में जो है लोग बेइज्जत कर रहे हैं, मतलब राधा रानी का नाम इस्तेमाल करते हुए पंडित जी को लोग बेइज्जत करना चाहते हैं और उनके बारे में किसी बड़े संत से अपशब्द यहाँ पर बुलवाना चाह रहे हैं ना। उसके बाद में दोस्तों पंडित जी ने बोला कि जिनको प्रमाण चाहिए भाई वो कुबेरेश्वर धाम आ जाओ, कुबेरेश्वर धाम का रास्ता सभी लोगों ने देखा हुआ है, वहाँ पर आपको आसानी से प्रमाण मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों पहले के समय में पंडित जी ने सीहोर की भूमि पर राधा नाम का बहुत जाप करवाया है, राधा नाम का बहुत जाप वहाँ पर हुआ है। हालांकि उतने सारे लोगों को नहीं पता होगा, पर सीहोर वाले को सभी पता होगा कि भाई राधा नाम का जाप भी सीहोर में बहुत हुआ है और राधा रानी की कृपा भी सीहोर में बहुत ज़्यादा है, कुबेरेश्वर धाम में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों पंडित जी ने कहा कि वृंदावन के जो कुछ अच्छे संत थे, बड़े संत थे, भाई उनका एक बार फ़ोन आया पंडित जी के पास में और उन्होंने पंडित जी को निमंत्रण भी दिया कि आप एक बार आइए और आप यहाँ पर जो भी आपकी बात है वो रखिए, क्योंकि यहाँ पर जो विवाद है वो अलग तरीके से यहाँ पर बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो ऐसी बात भी पंडित जी ने यहाँ पर कही। कुछ अच्छे संतजन हैं जो कि वृंदावन में ही रहते हैं, भाई उन्होंने जो है फ़ोन करके पंडित जी को ये सारी बातें यहाँ पर बताई हैं। उसके बाद में दोस्तों पंडित जी ने अब देखिए प्रेमानंद जी महाराज की बातों का क्या जवाब दिया। प्रेमानंद जी महाराज ने पंडित जी को तू तड़ाके से बात करी, जिसको लाखों करोड़ों लोग मानते हैं, जानते हैं, दिल से मानते हैं, भाई उनके बारे में प्रेमानंद जी महाराज ने तू तड़ाके से बात करी है ना। हालांकि वो वीडियो काट कर उन्हें दिखाई गई है, इसमें प्रेमानंद जी महाराज की कोई गलती नहीं है, ये बात हम आपको स्पष्ट रूप से कह रहे हैं। पर एक इतने बड़े संत के बारे में तू तड़ाके से बात यहाँ पर प्रेमानंद जी महाराज ने करी हुई है, है ना। और भी बहुत सारे शब्द यहाँ पर उस वीडियो में इस्तेमाल किए गए हैं, पर पंडित जी ने किस तरीके से जवाब दिया वो आप सुनिए। तो देखिए पंडित जी ने प्रेमानंद जी महाराज के बारे में सबसे पहले बोला कि मैं प्रेमानंद जी महाराज के चरणों में सबसे पहले तो दंडवत करता हूँ। अगर प्रेमानंद जी महाराज मुझसे बोल देते, एक फ़ोन कर देते कि प्रदीप तू जल्दी से यहाँ आ जा, तेरे से एक विषय के बारे में मतलब कुछ डिस्कस कर, मतलब कुछ बातें यहाँ पर करनी है, ठीक है। तो पंडित जी कहते हैं कि पंडित जी अपने प्राण न्यौछावर कर देते उनके चरणों में और भागे हुए वहाँ तक आते। पर इस तरीके से जो प्रेमानंद जी महाराज की यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड किया गया है, विरोधियों के मतलब जो कान भरे गए हैं, भाई वो एक बहुत बड़ी यहाँ पर बात हो जाती है ना। उसके बाद में पंडित जी ने ये बात भी कही कि मैं प्रेमानंद जी महाराज के चरण धोकर उनको पीता और उनको नमन कर कर आता, है ना। उसके बाद में दोस्तों पंडित जी ने बहुत आदर और सम्मान से जो है प्रेमानंद जी महाराज के बारे में सभी कुछ यहाँ पर बातें कही हुई हैं। और मतलब उन्होंने ये बात भी कही है कि किसी तरीके से तो इतने बड़े संत के मुखारविंद से इस बावरे का नाम तो आया, मतलब पंडित जी का नाम किसी तरीके से तो उनके मुख पर आ गया। इसी नाम को लेने से प्रेमानंद जी ने जब पंडित जी का नाम ले लिया, भले ही तू तड़ाके से लिया या कैसे ही लिया, पर पंडित जी का यहाँ पर कल्याण हो गया। ऐसी बात भी यहाँ पर पंडित जी ने यहाँ पर कही हुई है, है ना।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर पंडित जी ने जो अगली बात बोली कि अगर किसी भी व्रजवासी को, वृंदावन वालों को अगर पंडित जी के मुखारविंद से निकली हुई भाषा का कुछ भी मतलब बुरा लगा हो तो उसके लिए पंडित जी ने माफ़ी भी मांगी। हालांकि वो माफ़ी मतलब उन लोगों के लिए है जिन लोगों को कुछ गलत तरीके से बातें बताई गई और उनको दिल से बुरा लगा हो, तो उनके लिए माफ़ी भी यहाँ पर पंडित जी ने मांगी है। और पंडित जी ने बोला कि जो भी बातें पहले बोली गई अगर आप उस पूरी वीडियो को देखेंगे तो भाई आपको पूरा प्रमाण के साथ पंडित जी जो है वो पूरी बातों को सिद्ध भी यहाँ पर करेंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आधी वीडियो यहाँ पर चलाई गई है, उस वीडियो में पंडित जी ने राधा रानी का महत्व भी बताया था, विवाह का प्रसंग भी बताया था। तो भाई ये सारी बातें उस वीडियो में नहीं बताई गई हैं। premanandjimaharaj को जो वीडियो दिखाई गई है वो आधी अधूरी दिखाई गई है, जिसके बाद उनका जो क्रोध है वो आप लोग देख ही सकते हो वीडियो के माध्यम से। पर सोशल मीडिया पर जो जो वीडियो अपलोड किया है वो बहुत गलत तरीके से अपलोड किया गया है। इसलिए हम बस एक निवेदन ज़रूर चाहेंगे कि आप जितना जल्दी हो सके भाई वो वीडियो और भी जगह पर अपलोड है, वो सारी वीडियोस जो है वो वहाँ से आप लोग हटवा दीजिए, क्योंकि ये एक गलत संदेश लोगों के बीच में पहुँचा मतलब पहुँच रहा है और लोग पंडित जी को बदनाम करना चाह रहे हैं, इस वजह से ये वीडियो और ज़्यादा लोग चलाएंगे। तो इसलिए आपसे निवेदन है कि बस इस वीडियो को आप लोग हटवा दीजिए, इसमें कोई लड़ाई झगड़े वाली बात नहीं है। बस जो एक मिसअंडरस्टैंडिंग है, ये बात हमने आपको पहले ही बताई है कि वीडियो क्लिप काट कर बताई गई है, लोगों को भड़काने की कोशिश की गई है। और हमें वृंदावन के जो बड़े-बड़े संत हैं, पंडित जी हैं, उनसे तो ये आशा नहीं थी कि वो तू तड़ाके से बात करके पंडित जी को वहाँ पर बुला रहे हैं। ऐसी बात अच्छी नहीं लगती। आप वृंदावन में रह रहे हो, राधा रानी के भक्त हो, कृष्ण जी के भक्त हो, वो कभी किसी से ऐसे इस तरीके से बात नहीं करते थे। तो भाई वृंदावन के संत जनों से भी निवेदन है कि भाई वो इतने बड़े संत का अच्छे से आदर सम्मान करें और उनको अच्छे से वहाँ पर बुलाएं। पंडित जी अगर आप आदर सम्मान से बुलाएंगे तो वो बिल्कुल आएंगे और आपकी जो जवाब, जो प्रश्न है आपके उनमें उनका जवाब भी वो आपको ज़रूर देंगे, ठीक है। बाकी अब आपके हिसाब से आपकी राय हमें चाहिए, कौन सही है कौन गलत है ये तो अब बात की बात है। अब आप क्या सोचते हैं आप वो हमें बताइए, क्योंकि दोनों ही भक्त एक दूसरे के ही भक्त हैं, इसमें कोई भी इधर उधर की बात नहीं है। बस इसमें जो अपने हाथ सेकेंगे वो विरोधी हाथ सेकेंगे, विरोधी इस लड़ाई को बढ़ाएंगे। बट हमारा जो मकसद है वो इस वीडियो को मतलब इस लड़ाई को यहीं पर ख़त्म करना है। ये कोई लड़ाई नहीं है, दरअसल एक मिसअंडरस्टैंडिंग है जो कि विरोधियों द्वारा की गई है। भाई इसको यहीं पर ख़त्म किया जाए और जो वीडियो premanandjimaharaj की यूट्यूब चैनल पर डली हुई है, जहाँ पर भी डली हो, उन सब वीडियो को हटा दिया जाए। एक निवेदन हम यहाँ से बस कर रहे हैं, क्योंकि उसमें गलत गलत भाषा का यहाँ पर उपयोग किया गया। बस इतनी ही बात हम यहाँ पर कहेंगे। अब आपका क्या कहना है comment में ज़रूर बताइएगा। कोई भी समस्या आती है आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।